प्रेगनेंसी के पहले महीने में आपको क्या खाना है, ये जानकारी आपके लिए काफी फायदेमंद होती है, क्योंकि मिसकैरेज होने का खतरा शुरुआत के तीन महीने में सबसे ज्यादा होता है। तो आज की इस वीडियो में मैं प्रीति यादव इसी के बारे में बात करूंगी और आपको बताऊंगी कि प्रेगनेंसी के पहले महीने में आपको कौन-कौन से बदलाव दिखाई देंगे, आपको क्या खाना चाहिए और किन चीजों को आपको बिल्कुल अवॉइड करना चाहिए। तो आप हमारी इस वीडियो को एंड तक जरूर देखें और अगर आपको हमारी आज की ये वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। चलिए फ्रेंड, शुरू करते हैं हमारी आज की इस वीडियो को और सबसे पहले बात करते हैं प्रेगनेंसी के ऐसे पांच लक्षणों के बारे में जो 90% महिलाओं को दिखाई देते हैं। अब ये लक्षण जानना इसलिए जरूरी है क्योंकि इन्हीं से आप कनेक्ट कर पाएंगे कि आपको क्या खाने की जरूरत है और किन चीजों को आपको अवॉइड करना है। तो चलिए बात करते हैं लक्षणों के बारे में। तो सबसे पहला लक्षण होता है मॉर्निंग सिकनेस, यानी कि जब आप सुबह के वक्त उठेंगे तो आपको जी मचलाने की या फिर उल्टी आने की समस्या हो सकती है। इसका कारण ये है कि आपके शरीर में हार्मोन्स का लेवल बिगड़ जाता है और उसकी वजह से खाना पचाने में आपके शरीर को ज़्यादा टाइम लगता है और उसी की वजह से आपको उल्टी और अपच की जो प्रॉब्लम है वो होना स्टार्ट हो जाती है। दूसरा लक्षण होता है टेस्ट में बदलाव होना। जैसे ही कोई महिला प्रेगनेंसी कंसीव करती है तो खाने के टेस्ट में बदलाव होना शुरू हो जाता है। खासतौर पर कैल्शियम वाले आइटम यानी कि मिल्क प्रोडक्ट उनके लिए उनका टेस्ट बदल जाता है। साथ ही साथ हो सकता है कि आपको जो चीज़ पहले बिल्कुल भी पसंद नहीं हुआ करती थी वो आपको अब पसंद आने लगे, या जो चीज़ पहले आपको बहुत ज़्यादा पसंद थी उनको खाने की इच्छा ही ना हो। कई बार कुछ महिलाओं को ऐसे आइटम्स भी पसंद आने लगते हैं जो कि वो खाती ही नहीं है, जैसे कि मिट्टी की खुशबू, इसको पीका बोलते हैं, तो ये न्यूट्रिशन डिफिशियंसी का सिम्टम होता है और ऐसे में आपको डॉक्टर से जरूर मिलना चाहिए। तीसरा लक्षण होता है बार-बार यूरिन आना। जब भी कोई महिला प्रेगनेंसी कंसीव करती है तो उसका शरीर ज़्यादा फ्लूइड को प्रोसेस करना शुरू कर देता है और उसकी वजह से किडनी को भी बहुत ज़्यादा फ्लूइड को फिल्टर करना पड़ जाता है और इसी वजह से महिलाओं को बार-बार यूरिन जाने की समस्या होने लग जाती है। चौथा लक्षण होता है बहुत ज़्यादा थकावट महसूस होना। अब ये क्यों होती है, इसका कोई भी सीधा साधा जवाब नहीं है और किसी को ये बात पता भी नहीं है कि ये बहुत ज़्यादा थकावट क्यों होती है। लेकिन प्रेगनेंसी की पहली तिमाही में आपको बहुत ज़्यादा थकावट फील होगी और हो सकता है कि इसका कारण हार्मोन का बदलाव ही हो। तो अगर आप भी बहुत ज़्यादा थकावट फील कर रही हैं तो आपने प्रेगनेंसी कंसीव कर ली है। पांचवा और सबसे बड़ा सिम्टम होता है पीरियड का मिस हो जाना। देखिए, प्रेगनेंसी रुकेगी ही तब जब आपका पीरियड मिस हो जाएगा। उससे पहले जितने भी लक्षण हैं किसी और रीजन की वजह से भी आ सकते हैं। तो जब तक आपके पीरियड्स हो रहे हैं तब तक आप ये बिल्कुल मत मानिए कि आपको प्रेगनेंसी हुई है। तो ये भी एक लक्षण होता है कि आपने प्रेगनेंसी कंसीव कर ली है।
अब बात करते हैं कि आपको pregnancy के पहले महीने से क्या-क्या खाना स्टार्ट कर देना चाहिए। तो उस सभी में सबसे पहली चीज़ होती है फाइबर रिच डाइट, यानी कि आपको ऐसी चीज़ खानी है जिसमें फाइबर अच्छी मात्रा में हो ताकि आपको कब्ज की प्रॉब्लम ना हो और इसकी वजह से आपको जी मचलाना या फिर उल्टी आना यानी कि मॉर्निंग सिकनेस से थोड़ा बहुत आराम मिल सके। तो आपको फाइबर रिच डाइट लेनी है। इसके लिए आप दलिया वगैरह ले सकती हैं। साथ ही साथ आपको ज़्यादा से ज़्यादा पानी पीना है। दूसरी चीज़, आपको ज़्यादा से ज़्यादा कार्बोहाइड्रेट लेने हैं। इसके लिए आप साबुत अनाज, फ्रूट, सलाद, छिलके युक्त दालें यानी ऐसी चीज़ें खाएं जिसमें अच्छी मात्रा में कार्बोहाइड्रेट हो ताकि आपकी बॉडी में ज़्यादा से ज़्यादा एनर्जी पहुंच सके और उसकी वजह से आपको थकावट वगैरह में थोड़ा बहुत आराम मिल सके। तीसरी चीज़, आपको प्रोटीन बहुत ही अच्छे से लेना है। इसके लिए आप दूध या फिर दूध से बने हुए दूसरे प्रोडक्ट, दाल, अंकुरित अनाज, अंडा, मांस, इन सभी का सेवन कर सकते हैं। लेकिन अंडे को अच्छे तरीके से पकाकर खाएं, मांस को भी अच्छे तरीके से पकाकर खाएं। कच्चा या अधपका मांस या अंडा बिल्कुल ना खाएं क्योंकि इनके अंदर अच्छी मात्रा में विटामिन, प्रोटीन, फाइबर ये सब मिल जाते हैं। तो इसलिए आपको इन सभी का सेवन जरूर करना है। चौथी चीज जो आपको जरूर ही लेनी है वो है आयरन से भरपूर खाना। pregnancy के दौरान आयरन की कमी सबसे बड़ी प्रॉब्लम होती है और इसको पूरा करने के लिए आपको अपनी डाइट में आयरन रिच फूड खाने चाहिए, जिसके लिए आप हरी पत्तेदार सब्जियां, अनार, लीची, अंजीर और किशमिश वगैरह को खा सकती हैं। इससे आपको अच्छी मात्रा में आयरन मिल जाएगा। और जैसा कि मैंने आपको अभी अभी बताया कि प्रोटीन और आयरन दोनों आपको अच्छी मात्रा में मिलेंगे तो आपकी बॉडी में ब्लड का लेवल अच्छा बना रहेगा। इसके अलावा आप pregnancy कंफर्म होते ही सबसे पहले डॉक्टर से कंसल्ट करें और अपनी फॉलिक एसिड की गोलियों को लेना स्टार्ट कर दें ताकि आपकी pregnancy का डेवलपमेंट अच्छे तरीके से चलता रहे। अब बात करते हैं कि आपको किन चीज़ों का खास ध्यान रखना है और कौन-कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जो कि आपको इस टाइम बिल्कुल भी नहीं खानी है। तो इसमें आपको कच्चा पपीता बिल्कुल नहीं खाना है, गरम मसाले का इस्तेमाल कम से कम करना है और पानी भरपूर मात्रा में पीना है। मैं उम्मीद करती हूँ कि आपको हमारी आज की वीडियो पसंद आई होगी। तो आप हमारी इस वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। चलिए अब मैं आपसे विदा लेती हूँ, मिलूंगी आपसे अगले वीडियो में। तब तक के लिए खुश रहिए, स्वस्थ रहिए।